हेलो दोस्तों नमस्कार आज हम पढ़ते हैं हीमन इस्केल्टन के बारे में हीमन इसकेल्टन को दो भागों में बाटा आ वह पहला एकजियल स्केल्टन और दूसरा अपेंडीकुलर स्कल्टन एकजल स्कल्टन में 80 बोन्स होती है और अपंडिकुलर स्कल्टन में 126 बोन्स होती है एकजल स्कल्टन को चार भागों में बाटा गया है पहला है इसकल दुसरा वाटेबरल कॉलम तिसरा इस्टरनम चौथा रिप्स इसकल में 29 हड्या होती है वाटेबरल कॉलम में चबबिस, श्टर्नम में 1, रुपस में 24, अपंडिकुलर स्केल्टन में दो भागों में बाटा गया है, गेडल बोन एंड लिम बोन, गेडल बोन में 6 अडिया होती है, लिम बोन में 120 होती है, गेडल को दो भागों में बाटा गया है, पहला पेक्टोरल गेडल में 4 अडिया और पेल्वी गेडल में दो अटिया लिम्ब बोन 120 होता है अपर लिम्ब में 60 लोवर लिम्ब में 60 इस तरह मिलाके 120 हडिया हो गई धन्यवाद